नमस्कार दोस्तों मार्केट की बात करते हैं शर्वजार के बात करते हैं नमस्कार दोस्तों इंडियन ओयल कॉर्पेशन लिम्टेट की बात करते हैं क्यूफोर के नतीजें आने वाले थे सत्रह पांस दो हजार बाइस को और स्टॉक प्राइज 124 रुपे में है प्येस यू क क्रफिट के आया है कमपनी को बोनस दिया गया दो स्टों अगर आप दिया गया है इंडियान ओल स्टाइब के पूरे साल भर के नतीज़ों को चेक कर लेते हैं बोनस जो दिया गया ratio के बारे में उसको समझ लेते हैं और dividend के बारे में समझ लेते हैं तो Indian Oil Corporation Limited के बारे में जानकारी लेते हैं इस वीडियो में Q4 के नतीजों के बारे में Indian Oil Corporation Limited Q42022 के नंबर्स हैं stand-down financial result है यह और 31 मार्ट 2022 के quarter में revenue है जो revenue जन्नेट हुआ है Indian Oil का दो दो लाग 6,460 करोड का है एक साल पहले एक लाग 63,732 करोड का था और Q3 में एक लाग 97,132 करोड का था दोस्तों तो इस quarter में Q4 में Indian Oil का revenue बढ़कर आया है quarter and quarter के इसाफ सभी साल आना भी अधार income को plus करके देखते हैं तो देखे जो total income है दो लाग 7,412 करोड का total income है Q42022 में और एक साल पहले एक लाग 64,834 करोड का था Q3 में एक लाग 98,547 करोड का था और Q3 में एक लाग 98,547 करोड का था तो टू लाग 7,412 करोड का total income हुआ है Indian Oil Cooperation Limited को Q42022 में दोस्तों total expenses की बात करते हैं तो दिखे टोटल expenses है इनका एक लाग 99,327 करोड का total expenses है और total income है दो लाग 7,412 करोड का तो कंपनी को profit है profit loss before tax की बात करते है profit before tax की बात करते है तो 8084 करोड का है Q4 में इस साल और पिछले साल 10,951 करोड का था और Q3 में 7,479 करोड का था दोस्तों Q4 में net profit loss for the period की बात करते है तो 6021 करोड का profit आया है इंडियन और को और साल भर पहले 8781 करोड का profit था कम हुए है साल आना और Q2 के इसाफ से देखते हैं तो बड़ा है 5860 करोड का है आगे की तरफ चलते है total comprehensive income for the period की बात करते है तो 8520 करोड का है और साल भर पहले 10104 करोड का था और Q3 में 4481 करोड का था दोस्तों और earning per share की बात करते हैं तो इस quarter में 6.56 का है और साल भर पहले 9.56 का था और Q3 में 6.38 का था Indian Oil Corporation Limited ने Q4 के जो नतीजे पेज किया है revenue तो बढ़के है दोस्तों revenue बढ़ा है सालाना भी बढ़ा है quarter and quarter के इसाफ से बढ़ा है 2,7412 करोड का है profit की बात करते है 6,021 करोड का है quarter and quarter के इसाफ से बढ़ा है और सालाना एक तरह से कम हुआ है तो एक तरह से मिले जुले numbers कर सकते हैं बढ़ यह revenue इनका एक तरह से बढ़का है 2,7412 करोड का है दोस्तों यह Indian Oil के Q4 के नतीजे है dividend और bonus की बात कर लेते हैं अब दोस्तों bonus share की बात करते हैं Indian Oil Corporation Limited ने bonus share का announcement किया है recommend किया है और जो ratio है one two two का ratio है दो equity share के बले एक equity share मिलेगा जो ratio है दो share के बले एक नए share मिलेगा दोस्तों दो share के बले एक नए share मिलेगा जो bonus की record date है एक जुलाई 2022 है है और एक जुलाई 2022 है तो तीस जून 2022 एक्स डेट होगी और उस दिन share में गिरावट होगी थोड़ी बहुत एड़ेस होता है जैसे कि आप जानते हैं जो ratio है उसी के इनुसार एड़ेस होगा ratio का जो announcement हुआ है bonus shares का one two two ratio का हुआ है दो दो शेयर के बले एक नया share मिलेगा shareholders को record date एक जुलाई 2022 है अब दोस्तों dividend की बात कर लेते तो final dividend जो आया है Indian Oil Corporation Limited की तरफ से तीन रुपिया साथ पैसा पर equity share के इसाफ से dividend declare किया है तो आने वाले दिनों में shareholders को तीन रुपिया साथ पैसा पर equity share के इसाफ से dividend मिलेगा dividend of three rupees 60 पैसा पर equity share having face value ten rupees is pre bonus बोनस के बाद कर दो रुपिया साथ पैसा पर equity share के साफ से dividend का announcement किया है प्री बोनस और बोनस के बाद कर दो रुपिया 40 पैसा पर पूटिशन जिन्होंने इंडियन ओयल कोपरेशन लिम्टेट में investment किया है तो आने वाले दिनों में dividend मिलेगा बोनस दे रही कंपनी अब एक नदर शेयर प्राइस के अनुसार भी बात कर लेता है अब दोस्तों share price के अनुसार बात करते हैं इंडियन ओयल कोपरेशन 2021 को उसके बाद थोड़ी बहुत गिरावट आए थी 100 के पास आयता स्टॉक उसके बाद फिर से तेजी आई और नौवर दो हजार इकिस को एक सो एक तालीस रुपया पचास परसे का इसने हाई बनाए ज्यादा तर कंपनियों का नौवर में ही हाई बनाता उसके बाद फिर से गिरावट आई तो इस तरह का इसका रेंज है दो रुपय से उपर की तरफ 141 का हाई है तो 40 रुपय के बीचे घुमया पूरे साल बर म बना हुआ है इसका लगवाट 110 के आसपास में इसमें बाइंग आ रही है पिछले 44 मेनिका नूँ सार्थ फिर गिरावट बड़ी और 110 के आसपास तो 110 के आसपास इसका सपोर्ड बना हुआ है स्टॉक प्राइस है 24 में उपर की तरफ ये गया था 135 के आसपास गया था 21 अप्रेल 2022 को तो जो हडल्स होगा देखें उपर की तरफ का 126 रुपर 25 पैसा और उसके बाद 130 के उपर जाएगा तो थोड़ी बहुत इस पर तेजी आ सकती है उपर की तरफ जो अभी अप्रेल के महने में था यह उपर का लगभाग 135-140 तक जाता हुआ दिख सकता अपने 52 हाई के आसपास क्योंकि बोनस का अनॉंस्पेंट हुआ है और अगर स्टाउग नीचे की तरह स् कि दिया गया है यह तो आने वाली दिनों में इसमां रजकाल बढ़ सकते हैं यह इंडियन ओकोपरिशन लिम्टेट का लिट्स अपडेट है कीफूर के नतीज्यों का अप्डेट था और सात में बोनस दिया गया है कंपनी के द्वारा और अडिविड़ दिया गया है तो श शेर मार्केट से जुड़े रहने का धीरा सिंग के स्टॉक को देखने के लिए सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस करें नए ने वीडियो देखने के लिए स्टॉक मार्केट की जानकारी के लिए धैन्यवाद